नमस्कार, आपका फिर से एक बार स्वागत है इंजीनियर Er. Rajesh sir classes में, और आशा करते हैं कि आप लोगों के एग्ज़ाम अच्छे जा रहे हों और हमारी शुभकामना है कि सभी अच्छे नंबरों से अंक प्राप्त करें और फर्स्ट फर्स्ट डिवीजन तो सभी की हो, साथ में अस्सी प्लस अस्सी प्लस नंबर आपके मार्क्स आएँ और आपके हंड्रेड में हंड्रेड आए तो ये हमारी और अच्छी शुभकामना है आपके लिए। और कृपया करके यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आप पहले से ही सब्सक्राइब किए हुए हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर लाइक के साथ साथ आप कमेंट कर देंगे तो वो हो जाएगा सोने पर सुहागा। और इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज का न्यू टॉपिक है Plastic, जहां पर वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में बात करेंगे कि Plastic होता क्या है और Plastic का कहां कहां पर इस्तेमाल किया जाता है। और सेकंड रहेगा प्रॉपर्टी ऑफ Plastic, Plastic के गुण क्या होते हैं, Plastic के टाइप क्या होते हैं, Plastic कितने टाइप का होता है, Plastic का कहाँ इस्तेमाल करते हैं और Plastic ही क्यों इस्तेमाल किया जाता है। तो इन्हीं सभी टॉपिक या पॉइंट पर डिस्कशन करेंगे कि Plastic क्यों आवश्यक है और Plastic हार्मफुल भी है क्योंकि इन्वायरमेंट में इसके डिसएडवांटेज भी हैं, तो उन सभी पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले टॉपिक रहेगा हमारा इंट्रोडक्शन ऑफ Plastic, Plastic का परिचय। Plastic क्या होता है? Plastic वह पदार्थ है जिसमें कई प्रकार की धातुएं मिलाई जा पदार्थ जिसमें कई प्रकार के पदार्थ मिलाए जाते हैं और कई प्रकार के वस्तुओं को बनाया जाता है, जैसे कि पॉलीथीन और पी वी सी। पॉलीथीन भी एक Plastic है और पी वी सी भी एक Plastic है। पी वी सी तो आपने देखा होगा, पी वी सी Plastic होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड। ये भी पी वी सी पाइप आते हैं, देखा होगा आपने, जो आ, पानी की पाइप पाइपलाइन डालते हैं ना घरों में इस्तेमाल करते हैं, जो Plastic का पाइप है वो पी वी सी पाइप कहलाता है। और कई लाइट की जो फिटिंग डा, डाली जाती है अंडरग्राउंड, तो वहाँ पर भी पी वी सी पाइप का इस्तेमाल किया जाता है, तो वो आपका पॉलीविनाइल क्लोराइड Plastic होता है। और कभी कभी एग्जाम में भी पूछा जाता है पी वी सी का फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि हमारा जो चैनल है वो कोशिश करता है आपको Polytechnic के साथ साथ Engineering और कंपटीशन के भी क्वेश्चन को सॉर्ट आउट करने की कोशिश रहती है, और आपका सहयोग रहेगा तो आगे हम आपके लिए कंपटीशन से रिलेटेड पॉइंट या डाउट क्लियर करवाएंगे। तो वही है कि जैसे कि पॉलीथीन और पी वी सी सुघट्टता, सुघट्टता को कहते हैं प्लास्टिकता, किसी भी पदार्थ का वह गुण होता है जिसके द्वारा ऊष्मा और दाब के प्रभाव से, ऊष्मा का इस्तेमाल करेंगे और दाब का प्रभाव जो है ऊष्मा का यूज और दाब का यूज करके हम लोग विभिन्न प्रकार की आकृतियों को बना सकते हैं। किस धातु मटेरियल की रहेंगी? वो रहेंगी आपकी Plastic की। मतलब आप ये कह सकते हैं कि Plastic पर ऊष्मा और दाब देकर विभिन्न प्रकार की आकृतियां बना सकते हैं। जैसे कि सबसे छोटी से छोटी वस्तु के बारे में कहें तो एक मग, मग, पेन, पेन्स, आपके पेन और आपके मार्कर, ये सब Plastic के रहते हैं और Plastic का इस्तेमाल हर जगह किया जाता है। Plastic कार्बनिक पदार्थ में, Plastic के कार, कार्बनिक पदार्थ है तो Plastic कार्बनिक पदार्थ के परिवार से संबंधित रखता है। Plastic वे कृत्रिम कार्बनिक पदार्थ होते हैं जिन्हें पॉलीमर भी कहते हैं। Plastic को पॉलीमर भी कहा जाता है। Plastic की सबसे आम परिभाषा यह है कि प्राकृतिक या कृत्रिम रेजिन या उनके यौगिक होते हैं जिन्हें संचित, ढलित, बहिर्वेद बहिर्वेधित किया जा सकता है या इन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है। Plastic में बड़ी विविधता होती है। सबसे पतली पन्नी से लेकर, मतलब सबसे पतली पन्नी जिसे आप हाथ से फाड़ सकते हैं, और सबसे मोटे और कठोर पदा, पदार्थ या सबसे मोटे और कठोर Plastic जिन्हें आप हाथ से भी नहीं फाड़ सकते हैं। तो कहने का मतलब कि Plastic की इक्विपमेंट कमज़ोर से कमज़ोर और मजबूत से मजबूत बनाए जाते हैं। आजकल Plastic का उपयोग लगभग सभी क्षेत्रों में किया जाता है क्योंकि हर फील्ड में Plastic का जो यूज है वो कंपलसरी हो गया है। Plastic देखने में खूबसूरत और बड़े पैमाने पर मोटर वाहनों, बिजली के उपकरण, संचार साधन जैसे रेडियो, टीवी, टेलीफोन, कंप्यूटर और उद्योगों में, Engineering के सभी क्षेत्रों में Plastic का इस्तेमाल किया जाता है। इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक जैसी मशीनों के कई भाग Plastic कर Plastic के बनाए जाते हैं। इसका उपयोग सुरक्षा पट्टी, गियर, घिरनियाँ, घिरनियाँ मीन्स पुली, पुली, बियरिंग आदि सभी में Plastic का उपयोग किया जाता है। और सबसे पॉपुलर और सबसे पसंद पसंदीदा पदार्थ है Plastic, क्योंकि उसके जो Plastic के जो इक्विपमेंट रहते हैं या जो वस्तुएं रहती हैं वो एक तो सस्ती रहती हैं और हर जगह अवेलेबल हो जाता है। यदि आप किसी एक स्टील की चेयर की बात करें तो पता चलेगा कि वो स्टील की चेयर कॉस्टली रहेगी, उसी के कंपैरिजन में Plastic की चेयर सस्ती पड़ जाती पड़ जाती है और ये वजन में हल्की रहेगी और लॉन्ग लाइफ भी रहती है। तो मतलब कहने का मतलब है कि Plastic सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री में पसंद किए जाने वाला पदार्थ है। तो ये कहलाता है Plastic. फिर बात करते हैं प्रॉपर्टी ऑफ Plastic. Plastic के गुण कौन कौन से हैं? Plastic के गुण, इनके गुणों के बारे में बात करेंगे कि Plastic इन्हें आसानी से ढाला जा सकता है। कैसे? जब आप उस पर ऊष्मा और दबाव का इस्तेमाल करें इस्तेमाल करेंगे तो उसको किसी भी आकृति में आप ढाल सकते हैं। आसानी से ड्रिल किया जा सकता है, मशीनन आदि भी आसानी से की जा सकती हैं। सेकंड पॉइंट आता है, यह अत्यधिक कठोर होते हैं। थर्ड है, इसमें जंग और घर्षण प्रतिरोधी होते हैं। मतलब इसमें क्या है कि जंग भी नहीं लगती है और कई ऐसे रहते हैं कि जो घर्षण का विरोध भी करते हैं, ऐसे Plastic भी होते हैं। ये ऊष्मा और बिजली के अच्छे कुचालक होते हैं। जहाँ पर हमें इलेक्ट इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट बनाने हैं तो वहाँ पर हम Plastic का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी के कुचालक हैं। तभी तो कहा है, कभी कभी कहते हैं कि यदि आप बिजली का कोई वर्क कर रहे हैं तो आप Plastic के ग्लव्स पहनेंगे और स्लीपर पहनेंगे, जिससे क्या है कि प्रॉपर अर्थिंग ना बन सके। तो Plastic इलेक्ट्रिसिटी का, विद्युत का कुचालक होता है। ये ध्वनिरोधक और आघात सह भी होते हैं। कहीं कहीं पे वो क्या कहते हैं, साउंड को रोकने का कार्य करते हैं और शॉक प्रूफ होते हैं। शॉक प्रूफ मतलब कि अगर झटके भी लगाए जाएं उस पर तो वो क्या कहते हैं, झटकों को आराम से रिलीज करता है। जैसे आपने देखा होगा जो सॉकर लगाए जाते हैं, सॉकर मीन्स स्प्रिंग, तो सॉकर का कार्य होता है झटकों को एब्जॉर्ब करना और उसी एनर्जी को धीरे धीरे रिलीज करना, यही तो सॉकर का वर्क होता है। तो ऐसे यहाँ पे क्या है कि Plastic भी आघात सह होते हैं, यह वजन में हल्के होते हैं, ये नमी से अप्रभावित होते हैं, नमी पर नमी का इन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। यदि आप Plastic की कुर्सी है और एक आयरन की कुर्सी है तो आयरन की कुर्सी में जंग तुरंत लग जाएगी, लेकिन जो Plastic की कुर्सी है उस पर जंग की कोई चांस ही नहीं है। तो ये कहते हैं इस पर नमी का इफेक्ट नहीं पड़ता है, मतलब अगर आप उसको पानी में भी रखे रहोगे तो वो ख़राब नहीं होगी। यह बड़े पैमाने पर रासायनिक रूप से निष्क्रिय रहते हैं, मतलब इस पर कोई केमिकल इफेक्ट भी नहीं पड़ता है। ये परिणाम में भी स्थिर होते हैं, ये मजबूत और कठोर होते हैं और यह पारदर्शी होने के साथ साथ अपारदर्शी भी होते हैं, मतलब ट्रांसपेरेंट और नॉन ट्रांसपेरेंट टाइप के Plastic हो सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जो फाइबर ग्लास आते हैं, जो आंखों के चश्मे होते हैं, वो भी तो फाइबर ही है, लेकिन वो ट्रांसपेरेंट हो जाते हैं। और कई Plastic ऐसे रहते हैं जो ट्रांसपेरेंट नहीं होते हैं। तो ये हमारे Plastic के गुण हैं। तो यहाँ पर आपके Plastic के जो गुण हैं वो कंप्लीट होते हैं। फिर बात करेंगे कि Plastic के type, classification of plastic. Plastic are two type, number first thermosetting plastic और सेकंड is thermoplastic. Thermosetting और थर्मोप्लास्टिक, जहां पर हम लोग बात करेंगे thermosetting plastic. Thermosetting plastic वे Plastic होते हैं जो ताप दृढ़ Plastic ऊष्मा और दाब के ऊष्मा और दाब के प्रभाव से बनते हैं, कठोर होते हैं। ताप दृढ़ Plastic से बने उत्पाद स्थायी रूप में कठोर होते हैं। उनके निर्माण के दौरान ऊष्मा पहले Plastic को नरम करती है और बाद में अधिक ऊष्मा और दाब के प्रभाव में वे अपरिवर्तनीय होते हैं। जैसे कि आप ये समझ सकते हैं कि जो थर्मोसेटिंग Plastic होते हैं उन्हें आप सब एक बार गर्म करके उनकी आकृति को बदल सकते हैं, लेकिन आप सोचें कि हम उसको फिर दोबारा गर्म करके फिर उसकी आकृति बदलें तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि थर्मोप्लास्टिक हीट का उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जैसे कि कुकर तो आपने देखा होगा जिसमें दाल पकाते हैं या सब्जी पकाते हैं, उसका जो हैंडल होता है, जैसे मसाले का हैंडल कुछ लोग जनरली भाषा में कहते हैं कि मसाले का है, तो जो Plastic है वही आपका थर्मोसेटिंग Plastic है। क्योंकि अगर कुकर का जो टेम्परेचर बढ़ जाता है तो जो हैंडल है, हैंडल पिघलता नहीं है, वही आपका थर्मोसेटिंग Plastic कहलाता है। थर्मोसेटिंग Plastic पर हीट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इन प्लास्टिकों इन प्लास्टिकों को किसी भी विधि द्वारा नरम और पुनर्निर्मित नहीं किया जा सकता। मतलब आप इसको ना तो अगेन सॉफ्ट कर सकते हो और ना इससे कोई दूसरे पदार्थों को बना सकते हो। ये कठोर, चीमड़ और स्थायी होते हैं। यह अनेक प्रकार के रंगों में बनाए जा सकते हैं। ताप दृढ़ Plastic चार प्रकार के होते हैं। अब यहाँ पर जो थर्मोसेटिंग Plastic है, थर्मोसेटिंग Plastic यहाँ पर कन्वर्ट हो जाता है फोर, क्योंकि आपने अभी तक तो सिर्फ दो ही Plastic पढ़े, लेकिन अब आ गए यहाँ पर फोर। एक आता है phenolic resin, phenolic resin, phenolic resin, phenolic resin और सेकंड आता है अमीनो रेजिन, अमीनो रेजिन और तीसरा आता है यहाँ पर सिलिकॉन रेजिन, सिलिकॉन रेजिन। और फोर्थ आ जाता है यहाँ पर सिलिकॉन रेजिन के बाद आता है एपॉक्सी रेजिन, एपॉक्सी रेजिन। ये थर्मोसेटिंग Plastic के टाइप हैं, एक दो तीन ये। तो इसमें बात करेंगे कि फिनोलिक या फिनो फिनोल फिनोलिक रेजिन या फिनोल रेजिन क्या होते हैं। फिनोल, इसको फिनोल फॉर्मेल्डिहाइड भी कहते हैं। यह एक उत्प्रेरक की उपस्थिति में फिनोल और फॉर्मल्डिहाइड के संघनन द्वारा फिनोल फॉर्मल्डिहाइड प्राप्त होता है। इसे बैकेलाइट के नाम से भी जाना जाता है। बैकेलाइट का नाम तो सुना होगा, तो ये Plastic है बैकेलाइट। बैकेलाइट एक कठोर, दृढ़ और चीमड़ पदार्थ होता है। यह ताप सह और जल सह होता है। इस पर ताप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और जल का कोई भी प्रभाव इस पर नहीं पड़ता है। यह लवणों पर अक्रिय होते हैं और साधारण कार्बनिक विलायकों में घुलनशील होते हैं। इसकी कठोरता और कुचालन गुणों के कारण इनका उपयोग plug, switch board, radio, T V आदि में किया जाता है। ये तो कहलाते हैं आपके ताप दृढ़ Plastic. और थर्मोप्लास्टिक वे Plastic होते हैं जिनको आप हर बार again and again heat up कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको ये इतना समझ में आ गया होगा। और फिर मिलते हैं नाइट में ऑनलाइन क्लास में, क्योंकि जब हम ये वीडियो डालते हैं तो उसमें डाटा ज़्यादा कंज्यूम होता है और ऑनलाइन में थोड़ी आसानी रहती है। तो इसमें मैराथन रहेगा और नाइट में देखते हैं एक घंटे या दो घंटे, जहाँ तक डाउट आपके क्लियर ना हो वहाँ तक हम लोग चलेंगे। इसी आशा के साथ धन्यवाद और मिलते हैं ऑनलाइन क्लास में। Thank you.